हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक ग्रेगर है मैं मनोविकार, सेक्स रोक, सम्मोहन, व्यसन मुक्ति तग्य हूँ काभी सारे माबाप मेरे तरफ आते हैं उनके बच्चों को लेके और उनको बच्चों को रहता है अडिक्शन्स एडिक्शन्स का अगा तो एडिक्शन्स एक तो ऑनलाइन का इंटरनेट का एडिक्शन, फेस्बुक का एडिक्शन, वाट्साप का एडिक्शन, गेम्स किलने का एडिक्शन, यूट्यूब का एडिक्शन, या कॉंपेटर के ऊपर वीडियो देखना, पिक्चर देखना उसक लिए होता जाए कि अभी जो इतना fast life हो चुका है और बाबाब दोनों भी busy है अपने-पने काम में, अपने-पने वेवार में हर व्यक्ति, मतलब चार लोग इदी आप होटल में गए अभी और एक ही family के दी चार लोग होटल में बैटे होंगे तो खाने के order देने के बाद में खाना आने तक आप उनको देखो सब लोग अपने-पने mobile के ऊपर, whatsapp या कुछ त भी chatting करते भी देखते रहते हैं और हमको दिखाई देते हैं लोगों को हर जगह जहां वहां एक addiction जैसा हुआ है कि जहां वहां एक बार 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 वह Facebook खोल के देखो, अपना account खोल के देखो, whatsapp देखो और online लेने का, online रहने का addiction हो चुपा है online रहना है, कैसा जब सब लोग जब busy है तो घर में लोगों को, बच्चों को appreciation नहीं मिलता, admiration नहीं है, प्रशनसा नहीं है, उनको अकेलापन महसिस होता है घर में, बोलने के लिए कोई नहीं है घर में, तो ऐसे वातार में जब लड़का अकेला रहता है तो उसको ऐसा लगत है कि काफी जगह, लोग selfie निकालते निकालते ताला में डुब गए, यहां कहीं, ऊपर कहीं चले गए और वहां से नीचे गिर गए, तो काफी accident हो चुक है, selfie का भी एक addiction हो चुका है कि selfie निकालना, पुरान अपना status डालना, facebook के ओपर, whatsapp के ओपर डालना, और लोगों की फिर उसके बाद में फिर एक irresistible desire, मतलब रूप नहीं सकते है कि मैं मिरको like कितने है, कितने लोगों ने देखा, उनकी क्या comment है, मतलब इसके लिए वो ऐसा बेचेन हो जाते हैं और बच्चे फिर उसमें लगे रहते हैं, ना उनको पढ़ाई याड आती है, ना और कुछ, एक वो addiction जैसा हो चुका है, और continuous online रहना, Facebook के उपर online रहना, WhatsApp के उपर online रहना, और continuous अपना status update करना, लोग क्या बोल रहे है, लोग क्या कर रहे है, उसके बार में जानकारी लेना, ऐसा survey में मालूम पढ़ा है कि कम से कम लोग, मतलब बच्चे लोग इनको addiction हो चुका है, ये 20 घं मतलब कम से कम on average 2-3 घंडे, 3 घंडे, 4 घंडे इसके उपर अपना time बिताते है, अच्छे इसका addiction हुआ ये कैसे समझना, कि इसका addiction हुआ, मतलब लट लग गई है, आदत लग गई है, ये समझना कैसे, तो जब बच्चों को उसके सिवाय रहाने जाता, तो भी Facebook खोलने के रहाने जाता, chatting करने के सिवाय रहाने जाता, response करना रहाने जाता, like देखना ही पड़ता है, वो किया नहीं तो बेचेन हो जाता है, मतलब बच्चे बिलकुल जो मेरे बास में लोग लेके आते हैं, typically लोग बोलते है, कि मेरे को देखाने तो मुझे ऐसा लगता है, कि मैंने क इसे भी खो दिया है, फिर खाना नहीं जाता है, मेरे को भूख नहीं लगती है, मेरे को उदास हिनता लगती है, और मुझे वो देखना ही पड़ता है, फिर लोग रात को जी उन्होंने अपने अकाउंट्स चालू किये, WhatsApp के, Facebook के, या फिर इसके computer के उपर games खेल रहे है, य फिर दूसरा दिन खराब हो जाता, दूसरे दिन में फिर आलस, नीन आना और फिर उसमें लगे रहेना, होता क्या है कि जब वो Facebook के उपर like आती है, या कोई comment आती है, तो अच्छा लगता है, अच्छा है क्यों लगता है कि वो जब देखते है, तो dopamine levels जो है, chemical जो substances है, उसमे dopamine है, endorphins, उसमें dopamine है, तो dopamine level बढ़ जाती है, और ये एक reward center जो है, brain के, वो stimulate हो जाते है, तो dopamine level बढ़ गई, अपने को अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, इसलिए फिर से जब जब अच्छा नहीं लगता, तब तो वो Facebook और WhatsApp देखना पड़ता है, और फिर वो दुष् मत खोल, या कोई games मत खेल, या फिर Facebook के उपर मत जा, तो यसा बोलते रहते हैं, अगर फिर उनने ये नहीं किया, तो करना क्या है, बच्छों के सामने हमने ऐसा कोई बड़ा purpose ही नहीं खड़ा किया, बड़ा कोई goal खड़ा नहीं किया, उनको जिन्दगी में करना क्या है, उ उसके parts fit करना, उसमें interest समझे बच्चों को आ रहा है, और उसको ऐसा मन से लगता है कि मैंने इंजिनियर बनना चीए, मापाग उसके उपर थोप देंगे कुछ तभी, उसका गोल पक्का नहीं है, जबरदस से उसको बिठा के रखावा है, फिर वो इद उदर भागते रहता और वो खेलेंगा फिर games, वो जाएंगा facebook के उपर, वो जाएंगा internet के उपर, surfing करेंगा, जवाब देंगा, और अपने अपना status अपडेट करते जाएंगा बार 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 फोटो निकालते जाएंगा, उसमें गुता रहेगा हो, तो सामने कोई मक्सब नहीं है, सामने कोई goals न पास में नहीं है, और फिर हम बोलते हैं कि बच्चा सुनता नहीं है, बच्चा पढ़ाई करता नहीं है, यह बोलते रहते हैं, इसके उपर यह है कि addiction के उपर भी, मैं एक अलग से सम्मोन का, hypnotism का एक वीडियो अपलोड करूँगा, कि जिसमें फिर hypnotism के माद्यम से, hypnotism के मा उसको कैसा treatment देना, ताकि वो addiction free हो जाएगा, तो वो हम करेंगे, इसके लिए कोई दवा ही नहीं है, इसके लिए कठोर शासन आवश्चा के घर में, जब हम बच्चों को बोलते हैं कि TV मत देख, या पढ़ाई में ध्यान दे या फिर Facebook मत दे, माँ बाप, सभी लोग घर के अपने अपने Facebook अकॉंड में ज्यादा वीजी है, WhatsApp में ज्यादा वीजी है, और हर एक जन कम से कम, और रात का टाइम तो बहुत ज्यादा उसमें जाता है, करीब एक बार खाना पिना हो गया, फिर सब लोग अपने-पने WhatsApp मतलब घर में बैटे है एक जगह, और सब लोग इंटरनेट या सोचल मेडिया पी जाओंगा, और वहां जो भी करना हो करूंगा, तो फिर आपस में प्रिष्टे अच्छे बनेंगे, वेवार अच्छे हो जाएंगे, घर में एक बनने सा जाएंगा, और एक अच्छा बच्चा आगे देश का नागरिक बनेगा, अधरवा अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हम बच्चों को इसमें लत लगा रहे हैं, मेरे हाँ तो मतलब मेरे होस्पिटल में पेशन एड्मिड हो थे हैं, उनके तीन तीन चार-चार साल के बच्चे मोबाइल के उपर खिलते रहे और उसमें बहुत मज़ा आता है, बच्चा रोता है उसको आपने मोबाइल पकड़ दिया, कोई तो भी कुछ तो भी खिलते रहे, बच्चा खिलते रहे ता उसका रोना बन हो जाता है, अभी तीन साल के बच्चे को यह चार साल के बच्चे को आप मोबाइल खिलने के लिए और उसको उसकी वहां से लगा रहे हैं, देखो क्य हाल होंगी उसके आगे चलने के बाद में, आगे उसकी उमर बढ़ने के बाद में, तो इसके लिए अवेरनेस बहुत जरूरी है, ने तो फिर बहुत कठिन समय सामने आ जाएंगा, पता नहीं क्या होगा तो आगे वीडियो चरूर मेरा देखेंगा जिसमें मैं इसके बारे में बताऊंगा कि ये वीडियो ये सम्मोहन के मात्यम से ये इंटरनेट एडिक्षन है या सोचल मेडिया का एडिक्षन है उसका इलाज कैसे की जाए आपके संपर्ग में काफी लोग होंगे कि जिनको जिनके बच्चों को या जिनको बड़े लोगों को भी इसका एडिक्षन होगा तो इसके इससे कितना नुकसान होता है इससे डिप्रेशन कैसा आता है इसमें मानसिक्ता कैसी बदल जाती है अन्प्राइटिविटी कैसी हो ज सब्सक्राइब करो मैं काफी वीडियो डालते रहता हूं ताकि सब के लिए मानसिक स्फास्तिय और पुरा देश नशामुक्त यह मेरा अजेंडा है काम करने के लिए आपका भी हाथ मुझी चाहिए उसके लिए आप जरूर मेरे वीडियो देखते रहेंगे लोगों को शेयर क करें एमाजू